Hey class 6, welcome to the channel. I hope आप मज़े में हैं। मेरा नाम anju pandey है और आज हम स्टार्ट करेंगे maths का चैप्टर नंबर 10, जिसका नाम है Mensuration। और चूँकि maths को हम बहुत ज़्यादा इजी बनाने वाले हैं, हम हर कॉन्सेप्ट को अच्छी तरीके से समझेंगे। यहाँ मैंने आपके NCERT के टेक्स्ट बुक को फॉलो किया है, जो आपकी कोर्स बुक भी है। ओके, सबसे पहले हम समझते हैं कि आखिर Mensuration होता क्या है, यानी Mensuration का मतलब क्या है। Mensuration का मतलब है कंप्यूटेशन या calculation of perimeter, area, volume of various shapes. यहाँ पर सबसे पहले हम इन शेप्स को देखेंगे। ये देखिए, आपके टेक्स्ट बुक में भी है ये। ये सारे प्लेन फिगर्स हैं। अगर हमें ये पता लगाना हो कि इनमें से किसकी बाउंड्री सबसे ज़्यादा बड़ी है, या हमें ये पता लगाना हो कि किसके अंदर सबसे ज़्यादा स्पेस है, तो हम कैसे पता लगा सकते हैं? सबसे पहले हमें इनके मेजरमेंट्स को जानने, जानना होगा और फिर उन मेजरमेंट्स को कंपेयर करना होगा, राइट? ये कैसे कर सकते हैं, ज़रा देखते हैं। ओके, यहाँ पर ये कुछ शेप्स बने हुए हैं, देख सकते हैं आप। एक ट्रायंगल है, ये एक शेप है, यहाँ पर भी एक शेप है, यहाँ पर एक पॉइंट है एस। हम एक स्ट्रिंग या एक वायर लेंगे, ओके, या एक थ्रेड भी ले सकते हैं, और हम इस पॉइंट पर, इस एस पॉइंट पर उस स्ट्रिंग का एक पोर्शन रखेंगे, एक एंड रखेंगे, और फिर यहाँ से शुरू करते हुए यहाँ जाएँगे, यहाँ से शुरू करते हुए यहाँ जाएँगे और यहाँ से शुरू करते हुए यहाँ आएँगे, ठीक है, यहाँ वापस आ जाएँगे और फिर उस धागे को यहाँ पर काट लेंगे। ओके, उसी तरीके से हम यहाँ पर भी करेंगे, यहाँ से शुरू होकर यहाँ जाएँगे, यहाँ आएँगे, यहाँ जाएँगे, यहाँ वापस यहाँ, यहाँ पर आएँगे, यहाँ आएँगे, इस एंड पर आएँगे, इस एंड पर आएँगे, यहाँ पर, यहाँ पर और फाइनली एस पर वापस आएँगे और उस धागे को वापस काट लेंगे। नया धागा लेंगे और फिर यहाँ रखेंगे, यहाँ से हर एक एंड को पास करते हुए वापस एस पर आएँगे। ओके, अब इन धागों को हम कंपेयर करेंगे। कंपेयर करने के बाद हमें क्या समझ में आएगा? The distance covered is equal to the length of the wire used to draw the figure. Okay, यहाँ पर जो भी डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस है इस फिगर की, यहाँ से लेकर वापस यहाँ तक की जो डिस्टेंस कवर्ड है वो किसके बराबर हो जाएगी? लेंथ ऑफ द वायर या स्ट्रिंग या थ्रेड जो हमने इस फिगर को नापने के लिए यूज़ किया था। तो इसको नापने के लिए जो थ्रेड का इस्तेमाल किया था वो इसकी टोटल बाउंड्री को बताता है, टोटल बाउंड्री की मेजरमेंट लेंथ को बताता है। यहाँ से स्टार्ट करके हम यहाँ गए थे, वापस यहाँ आए थे और फिर यहाँ पर आए थे और यहाँ पर हमने धागे को कट किया था। इसका मतलब इस पूरी बाउंड्री को हमने कवर किया था। उसी तरीके से हमने यहाँ किया और उसी तरीके से हमने यहाँ किया। तो हमने क्या समझ, समझा यहाँ पर कि जो भी डिस्टेंस कवर्ड है हर एक फिगर की, that is equal to the length of the wire used to draw the figure. ठीक है, length of the wire used to draw the figure, यानी अगर उस इस फिगर को हम उस वायर से वापस बनाना चाहें तो total length of the wire जो हमने वायर या थ्रेड जो हमने कट किया था वो इसके टोटल डिस्टेंस कवर्ड को दिखाता है, दर्शाता है। इस डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं बच्चों? इस डिस्टेंस को हम कहते हैं perimeter of the closed figure. Okay, इसको हम बोलते हैं पेरीमीटर। यानी सबसे पहले हम जो पढ़ने वाले हैं Mensuration में वो है perimeter of a closed figure. अब पेरीमीटर क्या होता है जरा समझ लेते हैं। It is the length of the wire needed to form the figures. यहाँ इस केस में हमने थ्रेड या वायर या स्ट्रिंग का इस्तेमाल किया था और वो total length of the wire जो हमने एक एंड पर रखी और फिर हम वापस उस एंड पर आए, उस टोटल लेंथ को हम कहते हैं perimeter of the closed figure. क्यों? क्योंकि वो पूरी बाउंड्री का लेंथ देता है हमें, ठीक है ना। पूरी जो बाउंड्री है इस फिगर की, पूरी जो बाउंड्री है इस क्लोज्ड फिगर की, वो हमें उस स्ट्रिंग के लेंथ से पता चल जाती है, क्योंकि उसे हमने एक एंड पे रखा था, फिर हम पूरा कवर करते हुए वापस उस एंड पर आ जाते हैं। ओके, अब हम ये समझते हैं कि आखिर ये पेरीमीटर हम पढ़ते क्यों हैं, आखिर इस पेरीमीटर का क्या काम होता है। Where is the idea of perimeter used? The idea of perimeter is widely used in our daily life. ठीक है, a farmer who want to fence his field. आप सोचिए, आप इमेजिन करिए कि फार्मर के पास एक फील्ड है, एक खेत है, और वो चाहता है कि खेत के इर्द गिर्द वो एक फेंस लगा दे। तो वो क्या करेगा, पहले अपनी पूरी बाउंड्री को मेजर करेगा, खेत की पूरी बाउंड्री को वो मेजर करेगा और उस मेजरमेंट के अनुसार ही वो फेंस लगाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर उसने क्या फाइंड किया, जब हम पूरी बाउंड्री का लेंथ फाइंड करते हैं तो असल में हम क्या फाइंड कर रहे हैं, perimeter of the field. Okay, now an engineer who plans to build a compound wall on all sides of a house. एक इंजीनियर है जो कि एक कंपाउंड वॉल बनाना चाहता है एक घर के चारों तरफ, on all sides of a house, तो उसे भी घर की बाउंड्री, टोटल बाउंड्री की लेंथ का पता होना चाहिए। अगर उसे पता नहीं चलेगा तो वो वॉल कैसे बनाएगा। तो इसलिए यहाँ पर भी वो पेरीमीटर के कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल कर रहा है।
A person preparing to preparing a track to conduct sports. अब आपने रेस ट्रैक्स तो देखे ही होंगे जो कि एक फील्ड के अंदर होते हैं, ठीक है। तो अगर उस फील्ड का हमें पेरीमीटर पता नहीं चलेगा तो हमें कैसे पता चलेगा कि हम कितने मीटर का ट्रैक वहाँ पर बना सकते हैं। हो सकता है कि बाउंड्री बहुत बड़ी हो, 1500 मीटर का ट्रैक बन सके या 800 मीटर का या 400 मीटर का, ठीक है। तो बाउंड्री के हिसाब से बाउंड्री की पूरी लेंथ को जब हम पता करते हैं तो असल में हम फाइंड करते हैं perimeter. So what is the definition of perimeter students? Perimeter is the distance covered along the boundary forming a closed figure when you go round the figure once. अगर हम किसी क्लोज्ड फिगर के एक एंड से शुरू करते हैं और चारों तरफ जाकर कवर करके डिस्टेंस को हम वापस उस एंड तक आते हैं एक बार, तो यानी कि हमने क्या कवर किया, हमने उसके पेरीमीटर को कवर किया, which is the distance covered along the boundary. ये अंदर का, अंदर का पोर्शन नहीं है, ये सिर्फ बाउंड्री को हम देख रहे हैं, सिर्फ बाउंड्री को देख रहे हैं, अंदर के पोर्शन को हम बिल्कुल भी देख नहीं रहे हैं, क्योंकि अंदर के पोर्शन को हम पेरीमीटर नहीं कहते। पेरीमीटर सिर्फ length of the total length of the boundary होती है ऑफ अ क्लोज्ड फिगर। तो अगर हम एक तरफ से स्टार्ट करते हुए चारों तरफ जाते हैं, पूरी बाउंड्री को कवर करते हैं और वापस उस पोजीशन पर आते हैं, तो इसका मतलब हमने पेरीमीटर कवर किया है। आपके बुक में कुछ सवाल हैं, ट्राई दीज जिनको हम बोलते हैं, आप अपनी बुक में रेफर कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ सवाल हैं जिनको हम हल करने की कोशिश करेंगे। We'll try to solve the questions. Okay, the first question is measure and write the length of the four sides of the top of your study table. आप जब पढ़ते हैं तो आपके पास एक स्टडी टेबल तो होगा ही, तो उस स्टडी टेबल को के हर एक एंड को हमने नाम दे दिया है ए बी सी डी, यानी जो स्टडी टेबल का टॉप है उसको हमने एक नाम दिया है ए बी सी डी। इस ए बी सी डी का हमको टोटल बाउंड्री निकालना है, ठीक है। हमें टोटल फोर साइड्स को जोड़ के हमें इसका पेरीमीटर निकालना है। Measure and write the length of the four sides. Okay, तो फोर साइड्स को जोड़ने का काम आपका, क्योंकि आप अपने टेबल को खुद मेजर कर सकते हैं। तो आप मेजर करेंगे ए बी और उसे लिखेंगे यहाँ पर, फिर आप मेजर करेंगे साइड बी सी और उसे लिखेंगे यहाँ पर, फिर सी डी मेजर करेंगे यहाँ पर लिखेंगे और डी ए मेजर करके यहाँ लिखेंगे। आप अपनी छोटी स्केल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप बड़ी स्केल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप मेजरिंग टेप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप अपने टेबल के टॉप को मेजर करेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, now the sum of the lengths of the four sides. अब हम इन फोर साइड्स के सम को देखेंगे, ठीक है। तो हम क्या-क्या जोड़ेंगे? हम जोड़ेंगे side A B, side B C, side C D और साइड डी ए, और जब हम जोड़ेंगे तो हमें कुछ सम मिलेगा। वो सम क्या है? वो सम है total length of the boundary, यानी कि total perimeter of the top of the table. Okay, now let us see the next one. Next question is measure and write the lengths of the four sides of a page of your notebook. Okay, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। आपके पास नोटबुक तो है ही, आप नोटबुक का कोई एक पेज देखिए और उसके चारों साइड्स को, ज़्यादातर रेक्टेंगल होगा, तो आप इसके चारे सा-, चारों साइड्स के लेंथ को आप मेजर करिए और मेजर करने के बाद आप यहाँ पर लिखिए। आप चाहें तो उसको नाम दे सकते हैं ए बी सी डी, यानी जो पेज है, मान लीजिए ये पेज है, तो इस पेज को मैंने नाम दिया A B C D. Okay, तो सबसे पहले आपको मेजर करना है ए बी, फिर बी सी, फिर सी डी और लास्ट में डी ए। यहाँ पर आपको ए बी का मेजरमेंट लिखना है, यहाँ पर आपको बी सी का मेजरमेंट लिखना है, सी डी का मेजरमेंट, डी ए का मेजरमेंट, और सबको जोड़ के आपको यहाँ पर लिखना है। तो आपने असल में क्या निकाला? Total length of the boundary of your notebook page और page from your notebook, and you have found actually the perimeter of the page. Okay, very good. Now next is Meera went to a park 150 meter long and 80 meter wide. Okay, Meera एक लड़की है और वो कहाँ गई? एक पार्क में गई, और उस पार्क की जो लंबाई थी वो थी 150 मीटर, देखिए यहाँ भी है और यहाँ पर भी, और जो उसकी चौड़ाई थी, जो ब्रेथ थी, वो थी 80 metre. Okay, she took one complete round on its boundary. वो यहाँ से शुरू करती है, यहाँ जाती है, फिर यहाँ से मुड़ के यहाँ आती है, फिर यहाँ जाती है और फिर वापस वो ए पर आती है, यानी वो पूरा एक कंप्लीट राउंड लेती है बाउंड्री का। What is the distance covered by her? Okay, उसने कितना डिस्टेंस कवर किया, चलिए इसको हम फाइंड करते हैं। मैंने इस पार्क को का फिगर बनाया है और मैंने नाम दिया है A B C D. A B की का जो मेजरमेंट है वो दिया हुआ है 150 मीटर। ओके, जो बी सी का मेजरमेंट है वो है 80, जो सी डी का मेजरमेंट है वो वापस 150 है और डी ए का मेजरमेंट अगेन इज 80। अब इसको जोड़ लेते हैं, 150 प्लस 80 प्लस 150 प्लस 80 कितना आया? 460। ओके, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ, अस्सी, अस्सी, एक सौ साठ, और तीन सौ और एक सौ साठ को जोड़ा तो कितना आया? 460। तो ये कितने मीटर की बाउंड्री हो गई पार्क की? 460 मीटर। तो असल में हमने क्या निकाला? We have found the perimeter of the park. Okay, I hope ये समझ में आ रहा है, इजीली समझ में आ रहा है। Okay, now the fourth question students, find the perimeter of the following figures. अब एक एक करके कुछ फिगर्स हमें दिए हुए हैं और हम फटाफट इनका पेरीमीटर निकालेंगे। ओके, ये एक फिगर दिया हुआ है A B C D. A B है 40, बी सी है 10, सी डी है 40 और डी ए है 10। चलिए निकालते हैं। ए बी, ए बी कितना है? 40, बी सी, बी सी कितना है? 10, सी डी, सी डी कितना है? अगेन 40। ओके, डी ए कितना है? डी ए है 10। अब ज़रा जोड़िए तो 40 और 10 50, 40 और 10 50, 50 और 50 100। Okay, so this becomes 100 metre. Fine, तो यानी कि इसका पेरीमीटर, इस फिगर का पेरीमीटर कितना है? 100 metre. Okay, now next one, अगला है एक स्क्वायर। स्क्वायर के सारे साइड्स इक्वल होते हैं, वो तो हमको पता ही है। यहाँ पर जो स्क्वायर दिया हुआ है उसके साइड्स कितने हैं? 5 सेंटीमीटर। तो 5 centimetre, 5 centimetre, 5 centimetre, again 5 centimetre. Okay, we have to find the perimeter. हमको पेरीमीटर निकालना है तो क्या करेंगे? A B plus B C plus C D plus D A, यानी चारों साइड्स को जोड़ना है। तो ए बी का, अ, मेजरमेंट कितना है? 5 है, बी सी का भी 5 है, सी डी का भी 5 है, डी ए का भी 5 है। 5 5 5 5 कितना हुआ? आई थिंक 20 हो गया, 20 सेंटीमीटर। फाइन। ओके, अब यहाँ आते हैं, ठीक है। अब ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा एक, अ, फिगर है, क्या करें इसको? तो ये प्रोसीजर तो सेम ही है, हमें फिगर को देख के डरना नहीं है, ठीक है। प्रोसीजर बिल्कुल सेम है, हमें पेरीमीटर निकालना है, चाहे जितने भी साइड्स हों हमको क्या करना है, साइड्स के मेजर को, अ, साइड्स का जो भी मेजरमेंट है उनको आपस में जोड़ देना है। तो हम स्टार्ट करते हैं ए बी से। ए बी को जोड़ेंगे, बी सी को जोड़ेंगे, C D, D E, E F, F G, G H, H I, I J, J K, K L और वापस एल ए, ठीक है। तो चलिए लिख लेते हैं। सबसे पहले है ए बी, कितना है? 1, ओके। फिर क्या है? बी सी, बी सी कितना है? 3। फिर कितना है? सी डी, सी डी कितना है? 3।
फिर क्या है डी ई, डी ई कितना है 1, फिर है F E, sorry E F या एफ ई कुछ भी बोल सकते हैं, वो है 3। वापस एफ जी कितना है 3, जी एच कितना है 1, H I 3, I J 3, J K 1, K L 3 और last one is L A, L A is 3। Okay, तो ज़रा जोड़ लेते हैं। 1 plus three plus three, one plus three plus three, one plus three plus three, one plus three plus three, बहुत ईजी है ना। 3 प्लस 3 इज 6 प्लस 1 7। अब देखिए यहाँ पे 4 बार सेवन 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 है, तो वो सब मिला के हो जाएगा 28 सेंटीमीटर। ओके, यानी यहाँ पे भी हमने क्या किया, हमने इसकी पूरी बाउंड्री के मेजरमेंट को जोड़ दिया, हर एक साइड को जोड़ दिया। ठीक है, तो पेरीमीटर निकालने का तरीका यही है कि हम हर एक साइड को जोड़ दें। ओके, यहाँ पर देखिए एक क्वेश्चन दिया हुआ है डी, यहाँ पर एक वापस एक फिगर दी हुई है और उस फिगर के सभी साइड्स को हमको जोड़ना है। हमें कहाँ से जोड़ना शुरू करना है, A B plus B C plus C D plus D E plus E F. देखिए बहुत आसान है, पहले ए बी है 100, बी सी है 120, सी डी है 90, उसके बाद क्या है डी ई, डी ई है 45, ई एफ है 60 और एफ ए, एफ ए है 80। अब ये पूरा जोड़ के मुझे बताइए कितना आएगा। ओके, मेरे हिसाब से ये 495 आएगा। Okay, I think this is 495 and the unit given is metre. Unit जो है वो मीटर दिया हुआ है, तो जो यूनिट रहता है हमको उसी यूनिट का इस्तेमाल करना है, मीटर है। Okay, I think this is 495। फिर भी आप इसको जोड़िएगा और उस इन सारे सवालों को आपको खुद से करना है बच्चों, अ, अपने आप करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैथमेटिक्स जो है सिर्फ देखने से समझ में नहीं आएगी, हर एक क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करना है समझने के बाद। ओके, तो अभी तक हमने जो भी समझा उसमें हमने ये समझा कि perimeter of a closed figure कैसे निकालते हैं, उसके हर एक साइड को जोड़कर हम perimeter of a closed figure निकालते हैं। अब आपको पढ़ना है पेरीमीटर ऑफ अ रेक्टेंगल, यानी एक एक करके हम कुछ शेप्स के पेरीमीटर को समझेंगे कि हम इसे कैसे निकाल सकते हैं और उसके फॉर्मूला को भी डिराइव करेंगे। ओके, तो सबसे पहले हमें समझना है पेरीमीटर ऑफ अ रेक्टेंगल। अब ज़रा इसको ध्यान से देखिएगा, मैंने एक रेक्टेंगल बनाया हुआ है। रेक्टेंगल की लेंथ है 15 सेंटीमीटर और ब्रेथ है 9 सेंटीमीटर। और ये तो आप जानते ही हैं कि रेक्टेंगल में दो लेंथ होती है और दो ब्रेथ होती है, ठीक है।
Perimeter of the rectangle is equal to, perimeter हम कैसे निकालते हैं ये तो आपको पता ही है, sum of the lengths of its four sides, यानी चारों साइड्स को जोड़ना है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ए बी, फिर बी सी, फिर सी डी और D A. A B, B C, C D और D A. Okay, A B plus B C. अब क्या हम ए बी और सी डी चूंकि बराबर हैं तो क्या हम सी डी की जगह ए बी लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि A B is equal to C D, दोनों लेंथ हैं, तो हम यहाँ पर सी डी की जगह ए बी लिख देंगे और डी ए सी बी या बी सी के बराबर है तो हम क्या करेंगे, डी ए की जगह बी सी लिख देंगे। अब देखिए तो दो ए बी हो गए और दो बी सी हो गए, तो two into A B plus two into B C. अब टू को ज़रा कॉमन ले लीजिए, टू को बाहर ले आइए, तो ब्रैकेट के अंदर क्या बचा, A B plus B C. Common लिया है मैंने यहाँ पर, यहाँ पे टू है, यहाँ पे टू है, दोनों को यहाँ पे कॉमन ले लिया, तो यहाँ पर क्या बचा, ए बी, और यहाँ पर क्या बचा, बी सी, बीच में कौन सा साइन, प्लस साइन, ठीक है। टू इंटू लेंथ कितना था, फिफ्टीन सेंटीमीटर, ब्रेथ कितना है, नाइन सेंटीमीटर, तो fifteen plus nine is twenty four, तो two into twenty four is forty eight. Okay, तो ये तो हमने पेरीमीटर निकाल लिया, लेकिन इससे हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला डिराइव कर लिया है, और वो फॉर्मूला क्या कहता है, perimeter of a rectangle is equal to two into length plus breadth. Okay, यानी लेंथ दो है और ब्रेथ भी दो है, तो अगर हम two into length plus breadth करते हैं तो हमें पेरीमीटर ऑफ अ रेक्टेंगल मिल जाता है। इस फॉर्मूला को हमें लर्न करना है। ओके, सो यहाँ पर वापस से एक ट्राई दीज है जो आपकी किताब में है। यहाँ पर लेंथ ऑफ द रेक्टेंगल दिया हुआ है, ब्रेथ ऑफ द रेक्टेंगल दिया हुआ है। दो तरीके से हम पेरीमीटर निकालेंगे, perimeter by adding all the sides and perimeter by using the formula two into length plus breadth, जिसको हम two into L plus B भी बोल सकते हैं। ओके, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है लेंथ और ब्रेथ कितना है, ट्वेल्व सेंटीमीटर। अब ज़रा यहाँ पे देखते हैं, पहले हम सारे साइड्स को जोड़कर पेरीमीटर निकालेंगे, तो दो लेंथ है और दो ब्रेथ है, twenty five plus twelve length plus breadth plus length plus breadth, तो कितना आया, सेवेंटी फोर सेंटीमीटर। उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पर हमने फॉर्मूला का इस्तेमाल किया, two into length plus breadth, length कितनी है ट्वेंटी फाइव, ब्रेथ कितनी है ट्वेल्व, 25 plus 12 gives 37, 2 into 37 gives 74। Can you see कि दोनों तरीके से पेरीमीटर तो सेम ही आ रहा है, यानी कि या तो आप पेरीमीटर निकालने के लिए सारे साइड्स को जोड़ दीजिए या फिर आप एक फॉर्मूला का इस्तेमाल कीजिए 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ। पर इस फॉर्मूला से आपको सिर्फ रेक्टेंगल का ही पेरीमीटर मिलेगा। ओके, सो ये याद रखना है कि this is the formula for perimeter of a rectangle. Okay, okay, second question देखिए, 0.5 मीटर लेंथ है और 0.25 मीटर ब्रेथ है। यहाँ पर भी मैंने क्या किया है, length plus breadth plus length plus breadth, कितना आया 1.5 मीटर। और यहाँ पर मैंने क्या किया है, अम, फॉर्मूला का इस्तेमाल किया है, 2 into length plus breadth, length और ब्रेथ को जोड़ा तो 0.75 और फिर 2 से मल्टीप्लाई किया तो 1.5, दोनों में बराबर पेरीमीटर आ रहा है। ठीक है, अब ये जो बाकी दो सवाल हैं ये आपको खुद से ट्राई करने हैं, बिकॉज क्वेश्चन क्या है, ट्राई दीज। तो 18 सेंटीमीटर अगर लेंथ होगा और 15 सेंटीमीटर अगर ब्रेथ होगा तो आपको देखना है कि सारे साइज को जोड़ने के बाद क्या आता है और फॉर्मूला का इस्तेमाल करने के बाद क्या आता है। उसी तरीके से ये दोनों भी, और इस तरीके से आप बिल्कुल perfectly perimeter of a rectangle निकालना सीख चुके हैं और पेरीमीटर ऑफ अदर फिगर्स भी हमने सीखा जिसमें साइड्स दिए हुए हैं। आगे की चीज़ें, आगे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं इस लेसन में जो हमें वन बाय वन पढ़ने हैं, पर आज के लिए आज इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। नेक्स्ट जो वीडियो मैं बनाऊंगी उसमें मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स, जो इसके जस्ट बाद कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं उसको मैं सॉल्व कराऊंगी और फिर 10.1 स्टार्ट करेंगे हम। ओके, तब तक के लिए have a very good day. Thank you.